Everyone welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए class 12th physics का टॉप numericals, जो कि बोर्ड एग्जाम में ऐसा numerical जरूर आता है। और ये जो numerical मैं लिया हूँ ये दो से तीन बार बोर्ड एग्जाम में पूछा हुआ है numerical. तो देखते हैं कैसा है numerical. एक छोटा छड़ चुंबक जो एक समान बाह्य चुंबकीय क्षेत्र जीरो दशमलव तीन जीरो टेस्ला के साथ तीस अंश का कोण बनाता है, पर, पर चार दशमलव पाँच गुणित दस के पावर माइनस दो न्यूटन मीटर का बल आघूर्ण लगाता है। चुंबक के चुंबकीय आघूर्ण का मान क्या होगा? देखिए क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। पहले हम क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद जो जो चीज़ें दी होती है उसको लिख लेते हैं और जो पूछा रहता है उसको समझ लेते हैं कि ये जो सूत्र है, जो पूछा है उसका सूत्र क्या होगा। तो देखिए पहले जो जो दिया है हम उसको लिख लेते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि दिया है। देखिए numerical इसी तरह बोर्ड एग्जाम में भी आप लोग करिए। इससे क्या होता है कि ये numerical जो होता है स्टेप मार्किंग होता है, इसमें नंबर आपको पूरा मिलता है। ये देखिए जीरो दशमलव तीन जीरो टेस्ला, टेस्ला जो मात्रक होता है वो किसका मात्रक होता है? चुंबकीय क्षेत्र का। यानी इसमें यहाँ पर लिख भी दिया है कि चुंबकीय क्षेत्र, तो बी यानी चुंबकीय क्षेत्र को किससे दिखाते हैं? बी से। जीरो दशमलव तीन जीरो टेस्ला, ये वैल्यू चुंबकीय क्षेत्र का दे रखा है हमको। उसके बाद और क्या दे रखा है कि सात तीस अंश का कोण बनाती है, यानी जो थीटा की वैल्यू है वो कितना दे रखा है? तीस अंश बनाता है। पर यहाँ पे देखिए चार दशमलव पाँच गुणित दस के पावर माइनस दो न्यूटन मीटर का बल आघूर्ण लगता है। बल आघूर्ण को किससे दिखाते हैं? टाउ से, और ये न्यूटन मीटर टाउ का ही मात्रक है। तो आपको अगर न समझ में आए तो आप मात्रक से भी समझ सकते हो। और आगे ये लिख देता है कि बल आघूर्ण, ठीक है, जो भी चीज़ रहेगा, अगर चुंबकीय क्षेत्र है तो चुंबकीय क्षेत्र, फिर जो उसका मात्रक रहेगा वो लिख देगा। तो यहाँ से आपको मिल गया एक चीज़ और, किसका मात्रक? टाउ। टाउ बराबर four point five into ten के power minus two newton metre, N M मतलब न्यूटन मीटर। अब देखिए अब पूछा क्या है? चुंबकीय आघूर्ण का मान, यानी चुंबकीय आघूर्ण को किससे दिखाते हैं? यम बराबर क्वेश्चन मार्क, यानी चुंबकीय आघूर्ण का मान ज्ञात करना है। अब लिख देंगे हल। हल लिखने के बाद इसका सूत्र हम नहीं जानते, ठीक है, तो हम ये जानते हैं कि टाउ बराबर होता है एम बी साइन थीटा। अब देखिए यहाँ पे हम इस सूत्र को ही क्यों लगाएँ, क्योंकि इस जो क्वेश्चन है इसमें जितना भी दिया लगभग उससे सभी से रिलेटेड दिया है। क्योंकि चुंबकीय आघूर्ण का एक सूत्र ये भी तो होता है एम बराबर आई इंटू ये, चुंबकीय आघूर्ण ये भी तो है, लेकिन यहाँ पे हम जिसमें चुंबकीय क्षेत्र बी हो और साइन थीटा हो, वैसा वाला चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात करेंगे। तो इसकी ज़रूरत हमें नहीं है। तो यहाँ से यम यम की वैल्यू हमको निकालना है, यानी चुंबकीय आघूर्ण। तो अगर यहाँ से एम की वैल्यू हम निकालेंगे तो एम बराबर हो जाएगा आपका यम इसी पर है और ये जो है बी, बी और साइन थीटा किसमें है, मल्टीप्लाई में है, तो इस पर जाएंगे तो डिवाइड में हो जाएंगे, तो टाउ बराबर हो जाएगा बी साइन थीटा। अब देखिए हमको सब वैल्यू दे रखा है, तो m बराबर हो जाएगा टाउ की वैल्यू यहाँ से four point five into ten के power minus two newton metre, इसको हम सिंपली पुट कर देंगे। तो पुट करने के बाद हमारा मिल जाएगा four point five into ten के पावर माइनस टू, और इसके बाद चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू दे रखा है यहाँ से zero point three zero into sine theta, जो थीटा की वैल्यू है वो दे रखा है तीस अंश, साइन तीस अंश। अब देखिए इसको सॉल्व हम कैसे करेंगे, तो इसको सॉल्व करने के लिए हमको सिंपली जैसे जैसे दिया है वैसे वैसे सॉल्व कर देंगे। एम बराबर ये हो गया, और देखिए यहाँ से ये कितने बार में कट जाएगा, अगर इसको काटना हो तो हम क्या करेंगे, दस से ऊपर गुणा कर देंगे और दस से नीचे कर देंगे, तो ये हो जाएगा पैंतालीस और ये हो जाएगा तीन, ठीक है, क्योंकि अगर मल्टीप्लाई करने से जो दशमलव वो क्या हो जाता है, पीछे हो जाता है। तो देखिए मैं आपके सरल के लिए बना रहा हूँ, तो ये हो जाएगा चार पाँच गुणते दस के पावर माइनस दो, क्योंकि हमने इसमें दस से क्या कर दिया मल्टीप्लाई आसानी के लिए, और ये हो जाएगा आपका तीन, ठीक है, यानी दशमलव एक स्थान पीछे चला जाता है जितना आप गुणा कर, कितना भी जीरो लगाकर मल्टीप्लाई कर दोगे। इसके बाद हो जाएगा साइन तीस अंश की वैल्यू कितना होती है, एक बटा के दो, वन बाई टू। तो साइन तीस अंश की जो वैल्यू वन बाई टू होती है, और तो टू वन बाई टू लिख देंगे, वन बाई टू का हम वन में भाग दे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, वन बाई टू का अगर इसमें हम टू का वन में भाग दे तो जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो इसके बाद हो जाएगा ये, ये तीन से कट जाएगा, ठीक है, तो ये कितने बार में कटेगा, तीन एक कम तीन, तीन पच्चे पंद्रह, यानी पंद्रह बार में तीन से ये कट गया। अब यहाँ पे बचा हमारा पंद्रह गुणित दस के पावर माइनस दो बटे के, अब इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव। अब देखिए जीरो पॉइंट फाइव के हम दस से ऊपर नीचे क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई क्यों करेंगे, इस पॉइंट को हटाने के लिए, ये इसलिए हटाते हैं क्योंकि हमें आसानी रहे। तो ये हो जाएगा आपका एक सौ पचास दस से पंद्रह दहा में डेढ़ सौ, और ये हो जाएगा पाँच, ऊपर होगा दस के पावर माइनस दो।
अब देखिए करते क्या कि इस पाँच का इसमें क्या कर देंगे, भाग देंगे तो पाँच तेईस पंद्रह, ठीक है, पाँच तेईस पंद्रह यानी तीस बार में कट जाएगा। तो यहाँ से आपका आ जाएगा तीस गुणित दस के पावर माइनस दो। अब देखिए दस के पावर माइनस दो है तो इसको दो जीरो हम आगे भी कर देते हैं तो इसका आंसर जो आ जाएगा जीरो पॉइंट तीन, ठीक है। इसका मात्रक जो होता है वो होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर, ठीक है, एन ए। इसका जो मात्रक होता है वो एन ए होता है, यानी न्यूटन मीटर स्क्वायर। यही इसका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। तो वो दे रखा है कि एक परमाणु के नाभिक के परितः एक इलेक्ट्रॉन 0.5 एंगस्ट्रॉम त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर five into zero into ten के पावर फिफ्टीन चक्कर पर सेकेंड, यहाँ पे पर सेकेंड है, यहाँ पे देख सकते हैं आप पर सेकेंड की आवृत्ति से घूम रहा है परमाणु का चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात कीजिए। यहाँ पर भी चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात करना है। अब देखिए यहाँ का जो चुंबकीय आघूर्ण है इसको कैसे ज्ञात करेंगे, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस बताने के लिए इस क्वेश्चन को मैंने ले लिया हूँ। तो देखिए नाभिक के परितः हमको क्या दे रखा है उसको हमको सिंपली पहले जो काम है इसी को कर देना है। तो दिया है इलेक्ट्रॉन 0.5 एंगस्ट्रॉम त्रिज्या की, यानी आर की जो वैल्यू है वह 0.5 एंगस्ट्रॉम दिया है। अब हम जानते हैं कि एक मीटर बराबर, ठीक है, आप अगर इसको मीटर में बदलोगे तो एक मीटर को अगर एंगस्ट्रॉम को मीटर में बदलोगे तो उसमें दस के पावर माइनस दस मीटर हो जाएगा, ठीक है। एक एंगस्ट्रॉम बराबर, एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस के पावर माइनस दस मीटर। तो अगर यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव है तो अगर इसको हम मीटर में बदले तो ये हो जाएगा zero point five into ten के पावर माइनस टेन, ठीक है, मीटर हो जाएगा। और इसके बाद दे रखा है त्रिज्या वृत्तीय पथ पर इतना पर सेकेंड की आवृत्ति से घूम रहा है, यानी इसका आवृत्ति यानी एन की वैल्यू जो दे रखा है वह दे रखा है five point zero into ten के पावर फिफ्टीन चक्कर पर सेकेंड, ठीक है, चक्कर पर सेकेंड की दर से घूम रहा है। परमाणु का चुंबकीय आघूर्ण, चुंबकीय आघूर्ण यानी एम बराबर क्वेश्चन मार्क ज्ञात करना है। अब देखिए इसमें तो टाउ दिया नहीं है तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए हम जानते हैं कि होता है Q बराबर एन ई, ठीक है, क्यू क्यू बराबर होता है आपका एन ई। अगर आई बराबर निकालें हम, देखिए क्वेश्चन में हमको क्या निकालना है, चुंबकीय आघूर्ण बराबर क्वेश्चन मार्क। तो देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हम जानते हैं कि Q बराबर होता है आपका आई बाई टी, क्यू बराबर आई बाई टी। अगर यहाँ से आई की हम वैल्यू निकालें तो आई बराबर हो जाएगा क्यू बाई टी। हम जानते हैं कि क्यू बराबर होता है आपका एन ई, ठीक है, एन ई। तो यहाँ से अगर आई की हम वैल्यू निकालें तो देखिए आई बराबर आपका हो जाएगा, यहाँ से आई बराबर क्या हो जाएगा, क्यू की जगह पे क्या रख देंगे एन ई, तो हो जाएगा E into N by T. तो चक्कर पर सेकेंड की ये वैल्यू दे रखा है, ठीक है, चक्कर पर सेकेंड की वैल्यू ये हो गया क्या, चक्कर पर सेकेंड। तो चक्कर पर सेकेंड हमको कितना दे रखा है, देखिए यहाँ पे एन बराबर जो चक्कर पर सेकेंड, ये एन बाई क्या है, टी है, ठीक है, एन बाई टी है, यानी कि चक्कर एन यानी चक्कर, टी मतलब पर सेकेंड का भी मात्रक दिया है। तो यहाँ से आई की वैल्यू आपका निकल जाएगा, ये जो इलेक्ट्रॉन पर आवेश है तो आवेश कितना one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन होता है, ठीक है। और इसके बाद एन चक्कर पर सेकेंड कितना दिया आपका, फाइव इंटू टेन की पावर फिफ्टीन, तो ये हो गया यानी कि फाइव इंटू टेन की पावर फिफ्टीन, तो ये हो गया फाइव इंटू टेन के पावर पंद्रह। अगर इसको सॉल्व हम करेंगे तो आ जाएगा आपका, ये हो जाएगा सोलह पचासी यानी आठ पॉइंट जीरो इंटू इसका मल्टीप्लाई हम इसमें करेंगे तो आ जाएगा आपका क्या, टेन के पावर माइनस फोर, ठीक है, क्योंकि मल्टीप्लाई में घातें क्या हो जाती हैं, घातें जुड़ जाती हैं। तो हम यहाँ पे माइनस उन्नीस और प्लस पंद्रह को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस चार, ठीक है। इसके बाद हमें क्या निकालना है, चुंबकीय आघूर्ण, यानी कि यहाँ पे हमें यम की वैल्यू निकालना है। तो यहाँ से हो जाएगा एम बराबर आपका, एम बराबर क्या हो जाएगा, आई इंटू ए। अब देखिए यहाँ से आई इंटू ए हो गया, तो हम जानते हैं कि एम बराबर जो होगा आपका, आई की वैल्यू क्या है, आई की वैल्यू यही निकल कर आई, इसको पुट कर देंगे आठ पॉइंट जीरो इंटू टेन के पावर माइनस फोर, फिर गुणित हो जाएगा आपका ये ए, ए की वैल्यू, यानी ए जो है ये क्या है, ये जो वृत्त है, वृत्त का क्या है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल वृत्त का क्षेत्रफल ए बराबर क्या होता है, पाई आर का स्क्वायर, यहाँ पे हो जाएगा पाई आर का स्क्वायर। तो एम बराबर जो होगा, अब देखिए eight point zero into ten के power minus four into pi की जो वैल्यू थी three point one four into जो त्रिज्या है रेडियस, रेडियस की वैल्यू देखिए यहाँ पे दे रखा है, ये हमने निकाला है zero point five into ten के power minus ten metre, put कर देंगे zero point zero point five into ten के पावर माइनस टेन। अब सिंपली आपको इसका मल्टीप्लाई कर देना है, मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आएगा वही आपको सिंपली लिख देना है, ठीक है। तो इसको आप अपने से खुद कर लीजिए।